इसे पोर्व के रंब का पुत्र और भी शक्तिशाली बन जाए हम पिता और पत्र का अंत करतेंगे यह काओ से प्रति शोद लेना है तुम्हें स्रम को और योग के पनाओ और तुम बन जाओ महिशासर आपके आने में बहुत भी लंब हो गया पिता श्री माता भी अपने भक्त के प्रती अपना धर्म निभाने के लिए चली गई पिता श्री अब पुना मेरी मा का रूप लेकर आने में उन्हें बहुत समय लगेगा उमा मेरी विवश्ता को इतना बढ़ा धान दिया तुम्हें तानिक प्रतिक्षा भी नहीं कि अब आवेश में लिया हुआ तुम्हारा ये निड़ने बहुत लंबे समय तक हमें एक दूसरे से दूर रखेगा कैसी असहनी ये दुख की ये बेला महेश्वर महेश्वरी बिछोहा को छेला अश्रू में समाहित है जिसके जल धिसारा कर सकती है जल थल जिसकी एक धारा थाम लिये शंकर के अश्रू एक दंता विघन हर लिये जगत का पुनह विघन हरता माता पेता के दुख से दुखी का जान हारी रिदय शोक संतप सामन मापिता श्री आप दोनों ने तो अपना धर्म निभाया जो आपके लिए उचित था वो किया किन्तो माता पिता का अलग हो जाना संतान के लिए कितना पीडा दाई है इसका अनुमान भी है आपको आपकी संतान का तो जैसे संसार ही बिखर गया गनेश जी अमें कुछ भी करके महादेव को उनके दुख से निकालना हो का अन्यथा अन्यथा क्या नंदी जी जब माता सती का देहान दुआता तब भी महादेव व्याकुल और और शोका कुल हो गए थे पूरी स्रिष्टी में विनाश ही विनाश होने लगा तब स्वयम नारायन को हस्त शेप करने पर विवाश होना पड़ा और उन्होंने अपने अपने सुदर्शन चक्र से माता सती की देह को 51 टुकड़ों में बाटा जिनके प्रत्वी पर आने से वहाँ एक 55 शक्ती पीटिस था फेत हुए अब जाकर शान्त हुए थे महादेव मैं पिता श्री को पुना वैसी अवस्था में नहीं जाने दे सकता अपनी पीडा भोलकर मुझे मा की अनुपस्थिती में पिता श्री का ध्यान रखना होगा चलिए दुखी मत हो ये पिता श्री सब पुर्व की भाती पुना हो जाएगा मा लौट आएंगी पुर्व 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 एक और माता पारवती के चले जाने से कहला शपून हो गया है तो वही दूसरी और आपके वर्दान के कारण जिस असुर का उदय हुआ है अब वही हम सब के लिए संकत बने वाला है महादेव के वर्दान के कारण रंभ का पूत्र जन्म से ही अतीबलशाली लिए ज़ि उसने ब्रह्मदेव की तफस्या कर उनसे भी वर्दान प्राप्त कर लिया तो नहीं नहीं सूरेदेव ऐसा कदापी नहीं होने देंग्या इससे पूर्व की रंभ का पूत्र, अपने पिता से मार्ग दर्शन प्राप्त कर और भी शक्तिशाली बन जाए उन दोनों का ही उपाय करेंगे उपाय? कैसा उपाय देवराज? पिता पूत्र का अंत यही उचे इंतो कैसे? आप चिंता मत कीजिए देवगर्ण देवराज के उपाय को सक्ते करने का उपाय है मेरे पास अरंब कैसा भी हो परंदु प्रतेग धीव का अंत मेरे ही अधीन है मैं अपने वहान महिश को भेज कर छिल लूँगा पिता और पुत्र का जीवन मा के वियोग में पिता श्री की ये तशा मुझसे देखी नहीं जा रही है पिता श्री पुत्र गनेश मेरे तृशू कहा है? यही है आपका त्रिशूल, जहां वो सदा होता है उचित है मेरे पुत्र गनेश पुत्र गनेश हुआ वर चे झात वरono वर लग वस बुल पर दयत लल कि अधिए पिता श्री आई ये मेरे साथ का पुत्र आईए हम पिता पुत्र साथ में भूजन करेंगे ओमा खेलाश में इस भावन में जहां देखता हूँ वही मेरी उमा के स्मृत्याओं भार कर मुझे दुखी कर रही हूँ जिसका साथ मुझे चाहिए वो मेरी उमा यहां नहीं है और किसी का विसाथ मुझे संदुष्ट नहीं करेगा इसलिए अभी मुझे अकेरा रह्म पर पुत्र पिता श्री मुझे माता को पुना लोटा कर लाना ही होगा मा तो अपने बाली का रूप में कितनी प्रसन्न है कौन है वहां यहां आओ चोटे चोटे हाथ पालंबो दर देवा मा मुझे ऐसे देख रही है जैसे उन्होंने मुझे पैचान लिया है तो मुझे उनसे जो सब कहना है कह देता हूँ कि कैसे उनकी आचल की छाव से वंचित होकर मैं कितना उदास हो और कैसे मेरे और पिता श्री के नेत्र सदा उनको ही ढूनते रहते हैं कौन हो तुम और क्या चाहिए तुम्हें नहीं माने मुझे नहीं पहचाना मुझे भूल गई है मा क्या हुआ इतनी दुखी क्यों हो कौन हो तुम्हें महादेव और पार्वति नंदन गनेश हो मैरी शी कात्याइन की पुत्री कात्याइनी हो तो क्या मा मुझे और पिता श्री को पूलरूप से भूल चुकी है तो क्या पिता श्री और माँ अब कभी नहीं मिलेंगे ऐसे दाओ लगाते हैं मैं शासुर दाओ दाओ ये कैसी प्रयानक धनी है ये कौन आ रहा है याँ यम्राज का मैश आवश्य हमारा अयुद करने आ रहा है सब्सक्राइब अएदू सब्सक्राइब भाद पुरू सब्सक्राइब भादाब प्राइब ये ताओ ये ताओً कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि वेड़ा श्रव कि तायए कर दो क freshmen कर दो कि वेड़ी पाम कर दो कर दो मालक या मराज भूम है तरे पास्ट कोई भी सुरक्षित नहीं है तरे भागने का प्रयास मत करो देखो अपने पिता का अंत अधर्म का प्रारंब कहीं से भी हो उतका अंत इतना ही भयानक होता है आउदान बालक मेरा आशे अनुचित नहीं किम्तु ये बालक अभी अप्तेंथ ही छोटा है मैं भला इसके प्राण कैसे हर सकता हूँ नहीं ये उचित नहीं होगा देवगर्ण हमारे समक्ष कोई दुष्ट असूर नहीं है इसा कि मृत्यू से एक दुखी ऐसा है बालक के प्राण कैसे हर हो आप उचित कह रहे है काल देव ऐसा अनर्थ नहीं कर सकते हम एक पालक का वद करने का दुष्कृत हम देवताओं को शोभा नहीं देता पताष्री राष्री राष्री कटा छोटा हो तो क्या हुआ तुमन पर कष्ट वो भी देता है मुझे जीवित छोड़कर बहुत बड़ी भूलू यह कम सबसे बहुत बड़ी भूलू यह कम सबसे अब मैं तुम सभी को नहीं छोड़ूगा रदिशोज लोंगा में अभमें प्यताश्री की हत्या का को आने बाप अब देवताओं के पष्टाने का समय निकट है मुझे डराने आये हो या मेरी साहता करने कौन है आप अपना परिचे दीजिए मैं असुर गुरू शुक्राचार तुमारी साहता करने आओ पुत्र अपने पिता को इस प्रकार खोना दुर्भाग के पूर्ण ही नहीं तुख़द जो हो गया उसका शोक मनाने से क्या लाब है गुरु देव आग्या दे कि अब मुझे क्या करना है प्रति शोद लेना है तुम्हें देवताओं से अपने पिता की निर्मम हत्या का प्रतिशोद अध्यन्थी आहत हूं इस बात से कि मा मुझे ही अपने पुत्र को नहीं पैचान रही है मैं तो यहां मा से भेट करने आया था किन्तो अब मैं कहां जाओं कैसे पिता श्री से मा की पुना भेट करवाओं पुत्र गणेश मा यदि तुम्हारे पिता समय पर मेरे पास पहुत जाते तो कदाचत में यहां नहीं आती किन्तो क्यों मा क्या आप पिता श्री को ख्षमा नहीं कर सकती वो आपके बिना अत्यन दुखी है मा क्या आप अपने इस रूप को त्याकर पुना नहीं लोट सकती मा नहीं पुत्र क्योंकि मेरे इस रूप के पीछे बहुत ही बड़ा उद्देश महादेव भक्त होने के बाद भी तुम्हारे पिता दिर्गायू ना बन सके रहे स्परन रहे पुत्र स्वें महादेव के वर्दान से जम लेने के करण त्यंत बल्शाली हो तूम इसलिए दियोताओं से अपने पर हुए प्रतेक अन्या का प्रतिशो लेने के साथ मैं कोई विलम नहीं करूंगा गुरुदेव तूम वीर हो स्वें को प्रतिशो के लिए तयार करो अपने प्रतिशो लेने में मैं कोई विलम नहीं करूंगा गुरुदेव तूम वीर हो स्वें को प्रतिशो के लिए तयार करो देवता भी तुम्हारे सामने थर थर कापे तुम बन जाओ भान अजयासुर महेशिपुत्र महिशासुर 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 इछाबर करदो अपना बच्पन अपनी युवा वस्था उस कठोर तप में पुत्र अपना पतिश्योद लेने के लिए यदि मुझे सहस्त्रो वर्चो तक तप करना पड़े तो वो भी मैं करूंगा, गुरुदेव कैसा उद्देश्य मा? उस उद्देश का कारण बहुत ही शीगर सबके समक्षा जाएगा पुद। किन्तु उसके पूर मुझे, तुभारी मा को यही रहना होगा मा, यहां आकर आपको विच्छिक करने की कोई इच्छा नहीं थी मेरी किन्तु जब तक आप अपने इस अवतार का उद्देश्य पूर्ण कर कैलाश लोटेंगी बहुत समय व्यतीत हो जाएगा मेरी बाल्य अवस्था तो बीच चुकी होगी मा पुत्र, तुम्हारे बाल अवस्था का सुक मैं भी नहीं खोना चाहते इसलिए जब तक मैं कैलाश नहीं लोटती तब तक तुम बालक ही रहोगे ये मेरा आशिरवाद है कि समस्थ जगत में तुम बाल गणेश के नाम से भी प्रसिद रहोगे आशिरवाद है अब तुम जाओ पुत्र, मुझे अपने इस अफ्तार की मर्यादा पून करने दो मैं भी तुम्हारे और स्वामी के पास लोटने के लिए विच्छलत हूँ पुत्र किन्टु ये तब ही संभव होगा जब मेरे इस रूप का उद्देश पून होगा उस उद्देश का कारण बहुत ही शीग्र सबके समक्षा जाएगा पुत्र प्रतिशोद की भावना किसी भी परिस्थिते मैनुचित है इससे कुछ भी प्राप्त नहीं होता ये व्यक्ति को अंदकार की उर्ध केल देती है